Welcome to A-PANKAJ98 EDUCATION। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं जिस कोर्स के बारे में, उस कोर्स का नाम है डीईओ, data entry operator। ठीक है, इस कोर्स की पूरी कंप्लीट जानकारी देंगे। इस कोर्स को आप कैसे घर बैठे कर सकते हो और Hard Copy Certificate आपको घर पे कैसे मिलेगा। दूसरी चीज़, इसमें आपको क्या-क्या पढ़ाया जाएगा। आपको पता है कि यह कोर्स बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर कोर्स है। अगर इस कोर्स के बारे में आपको अच्छे से जानना है तो भाई Video को लास्ट तक देखना। थोड़ा सा Video लंबा हो सकता है, इसलिए Video को लास्ट तक देखना। चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना और दोस्तों के साथ Video को जरूर शेयर करना। सबसे पहले हम लोग बताते हैं कि कोर्स को रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, कोर्स को ज्वाइन कैसे करेंगे, सारा प्रोसेस बताएंगे यहाँ पे हम। उसके बाद हम कोर्स कंटेंट के बारे में भी बात करेंगे, हम कोर्स में क्या-क्या पढ़ाएंगे। तो आइए Video को हम लोग स्टार्ट करें। सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना, अपने मोबाइल या लैपटॉप या डेस्कटॉप जो भी हो आपको गूगल में जाना, वहाँ पे सिंपल से जाके आपको टाइप करना है पंकज नाइन एट। ठीक है, पंकज नाइन एट टाइप करोगे आपके सामने इस तरह से आ जाएगा पंकज नाइन एट की Official Website। आपको इस पर क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पे रजिस्टर नाउ पे जाना होगा। ऊपर राइट साइड में आपको दिख रहा है ये रजिस्टर नाउ का बटन है, इस पर आपको सिंपल से क्लिक कर लेना है। अब क्लिक करोगे तो आपके सामने यह फॉर्म खुल के आएगा। इसमें जैसे मैं भरता हूँ अपना नाम पंकज। अब यहाँ पे आप फादर नेम भर सकते हो, मदर नेम भर सकते हो, आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो आप भरोगे। जैसे मैं यहाँ बता दूँ, आपका टेंथ ट्वेल्थ जो भी, एक एक चीज़ अच्छे देखना है। जेंडर आप जो भी हो, male female. Date of birth पहले मंथ होगा, तो जैसे मैं सात डालता हूँ, डे है मेरा ट्वेंटी सेवन और नाइन्टी नाइन। ईमेल आईडी आपको यहाँ पे डालना होगा, तो जैसे मैं यहाँ पे डालता हूँ P S Pankaj A. Phone number आपको डालना होगा यहाँ पे। अब यहाँ पे कोर्स सेलेक्ट करना आपको क्या, data entry operator D E O, आपको क्लिक कर लेना होगा। सेशन, अगर आप दो हज़ार तेईस में रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो तेईस चौबीस, अगर चौबीस में Video देख रहे हो तो चौबीस पच्चीस, और पच्चीस में देख रहे हो तो पच्चीस छब्बीस, जो आप देख रहे हो उसमें करोगे। तेईस चौबीस में लेता हूँ। एड्रेस आप कुछ भी डाल सकते हो यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे कंट्री आपकी जो है इंडिया, कुछ भी का एड्रेस का मतलब आपका जो एड्रेस होगा वह डालना। मैं यहाँ पे उत्तर प्रदेश ले लेता हूँ, ओके। सिटी आपकी जो भी है मैं यहाँ पे लेता हूँ जौनपुर, ठीक है। पिन कोड, ठीक है, ठीक, यह है, मैं सही लिख देता हूँ, ठीक। और यहाँ पे सबमिट नोट, फॉर्म सबमिट करने से पहले student name, father name and mother name, mother name अपने डॉक्यूमेंट से मिला ले, क्योंकि जो आप यहाँ भरेंगे वही आपके Certificate पे आएगा। बिल्कुल अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबमिट नाउ पे क्लिक करता हूँ। आपके सामने एक मैसेज आएगा, देखो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर सत्ताईस बहत्तर, ठीक है, कोई बात नहीं। आपको उसके बाद सेकेंड ऑप्शन क्या करना होगा, यहाँ पे जाना होगा लॉगिन पे। लॉगिन पे जाओ और आप यहाँ पे आपके सामने आएगा ईमेल आईडी पूछेगा, आपको ईमेल आईडी डालना और कोर्स डालना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ईमेल आईडी डालता हूँ अपना, और कोर्स आपका क्या है, D O D E O data entry operator. और सबमिट नाउ बटन पे क्या करोगे आप, क्लिक कर दोगे, ठीक है। जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने देखो इस तरह से आएगा मैसेज, मतलब आपका पूरा detail, form not approve, exam not complete है, स्टेटस आपका सत्ताईस बहत्तर, रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका पूरा डिटेल आ जाएगा कि दिन एडमिशन लियो क्या कियो, ठीक है। ये तो हो गया। अब ये फॉर्म कैसे अप्रूव होगा, आपको लेक्चर कैसे मिलेगा, वो सारी डिटेल इस Video में आगे मैं बताऊंगा। उसके पहले आपको मैं कोर्स कंटेंट के बारे में बात कर लेता हूँ, ठीक है। Video जब तक पूरा नहीं देखोगे फिर आपको आगे का प्रोसेस नहीं पता चल पाएगा। अब देखो data entry आपको पता है बहुत ही पॉपुलर कोर्स है, इसमें आपको हम पढ़ाएंगे क्या। देखो अब सबसे पहले आप यहाँ पे देखना फंडामेंटल, ये आपके सिलेबस में नहीं है data entry में, तो भी मैं पढ़ाऊंगा। Type of computer, type of memory, generation of computer, basic structure of computer, number system, peripheral जो है, है नहीं मैं पढ़ाऊंगा तो भी। इंटरनेट, ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, यह है आपके सिलेबस में। History of internet, internet connecting protocol, internet related terms और इंटरनेट सर्विस। इसके अलावा भी मैं बहुत चीज़ बताऊंगा इसमें आपको, ठीक है। डेटा कम्युनिकेशन नेटवर्किंग ये नहीं है तो भी मैं पढ़ाऊंगा आपको। Type of communication channel, type of signals, type of computer network, network topology, ठीक। एप्लीकेशन में हम पढ़ेंगे, ये आपका इंपॉर्टेंट सिलेबस है data entry में, Microsoft Word, Excel, PowerPoint. अब ये तीन का मतलब ये नहीं कि बस एम एस वर्ड में आपको कम से कम थर्टी फाइव से लेके फोर्टी फाइव लेक्चर्स मिलेंगे, एम एस एक्सेल में आपको पूरा लेक्चर मिलेंगे, एम एस पावर पॉइंट में पूरा लेक्चर मिलेगा। तो इस तरह से आपको लेक्चर मिलते जाएंगे। टैली ई आर पी नाइन आपको पढ़ाएंगे, टैली प्राइम लेटेस्ट वर्जन पढ़ाएंगे, चाहे थ्री पॉइंट जीरो जो भी हो। इसमें आपको चालीस से पचास लेक्चर मिल जाएंगे, इसमें भी उसी तरह आपको लेक्चर मिलेंगे, ठीक है। अब जैसे मैं इसका कुछ आपको दिखा देता हूँ कि जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे देखो user internet and company management, ठीक है, interface, masters ledgers, master groups, master bill with debtor and creditor ledger, ledger, payment voucher, day book in Tally, receipt voucher, contra और जनरल वाउचर आपको, cheque printing in Tally E R P nine और आपको प्राइम भी होगा, मास्टर्स इन्वेंट्री होगा, गुड्स एंड सर्विस टैक्स होगा, जीएसटी आपका होगा, परचेज वाउचर विथ जीएसटी होगा, सेल्स वाउचर विथ जीएसटी होगा, ये भी जीएसटी रिटर्न एंड पेमेंट होगा, बिलिंग फीचर्स इन टैली होगा, परचेज ऑर्डर प्रोसेसिंग होगा, सेल्स ऑर्डर प्रोसेसिंग होगा, डेबिट एंड क्रेडिट नोट्स होंगे आपके, क्रेडिट लिमिट्स होंगे, स्टॉक ट्रांसफ़र होगा, मैन्युफैक्चरिंग वाउचर होगा आपका, ठीक है, वाउचर टाइप ऑफ क्लास होगा, पार्टी लेजर एनालिटिक होगा आपका, परचेज एंड सेल्स रिपोर्ट होगा, स्टॉक एनालिटिक आपका होगा यहाँ पे, कैश एंड बैंक रिपोर्ट होगा, सर्च फिल्टर एंड सॉर्टिंग होगा, फाइनेंशियल रिपोर्ट होगा, मल्टी लैंग्वेज आपको यहाँ पे मिलेगा। उसके बाद export, import, backup and report, multi language ना मिलके लेकिन ये सारी चीज़ें मिलेगा। पेरोल अकाउंटिंग इन टैली, ठीक है। फिर data security, Tally audit, multi current currency, printing report, shortcut key, ये सारे हैं। फिर आपको मिलेगा प्रोजेक्ट वर्क, ड्यूरेशन होगा कोर्स का छः महीने, ठीक है। ये इतने चीज़ टैली में पढ़ाऊंगा तो इसी तरह आप सोच लो कि मैं एक्सेल में इतनी चीज़ें पढ़ाऊंगा, data entry में आपको सोचो यही सब तो है आपका। अब हम आते हैं कि कोर्स को आगे कैसे क्या करना होगा, ये तो आप पढ़ोगे और उसके बाद आपका एक एग्जाम और छोटा सा, फिर आपको Hard Copy Certificate भेज दिया जाएगा। ये सब आपका घर से प्रोसेस होगा, ठीक है। अब आपने तो ये दो स्टेप कर लिया, रजिस्ट्रेशन, लॉगिन। अब ये फॉर्म को अप्रूव कराने के लिए आपको सिंपल से यहाँ पे कोर्स का ऑप्शन दिखेगा, ये आपको इसमें आना है थर्ड ऑप्शन में, ठीक। अब उसमें आपको देखो टैली आर पी नाइन मिल जा रहा, तो इस तरह से आपको नीचे कोर्स खोजना होगा कि आपको कोर्स कहाँ पे है। आ जाना आप नीचे एकदम, ठीक है। लास्ट कोर्स आपको मिलेगा D E O, data entry operator, duration छः महीने, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या करना होगा, बाय नाउ पे क्लिक करना होगा। पंद्रह सौ निन्यानवे पेमेंट है इसका। आप जैसे बाय नाउ पे क्लिक करोगे आपके सामने क्यू आर कोड आएगा, इसको स्कैन करके यही नंबर मेरा है, आप एक बार मुझसे कंफर्म भी कर सकते हो। इस पर आपको क्या करना होगा, स्क्रीन शॉट भेज देना होगा। क्या करना होगा, स्क्रीन शॉट। ये देखो मेरा नंबर है ना यार, आपको इस पर क्या करना होगा, स्क्रीन शॉट भेजना होगा। किसका, पेमेंट का, और जो दिखा रहा है फॉर्म not approve उसका, ठीक, दोनों का स्क्रीन शॉट भेजोगे ट्वेंटी फोर आवर के अंदर आपका फॉर्म अप्रूव हो जाएगा और आपको वहीं पे लेक्चर मिलेगा पूरा लाइफ टाइम लेक्चर को आप क्या कर सकते हो, डाउनलोड करो, चाहे वहीं पे आप रिडायरेक्ट देखो वेबसाइट पे, कोई इशू नहीं है। और लाइफ टाइम Certificate वेरीफाई होगा, I S O verify certificate होगा, वो भी मैं दिखाऊंगा, ठीक है। पंद्रह सौ निन्यानवे। अभी शायद आने वाले समय में यह आपका गेटवे ऑफ पेमेंट हो जाए, मतलब बाय नाउ पे क्लिक करो, पेमेंट करने का ऑप्शन भी आ सकता है। फिलहाल में क्यू आर कोड चला, मुझे मैसेज के कंफर्मेशन भी ले सकते हो कि सर क्यू आर कोड से ही करना है या गेटवे ऑफ पेमेंट दिखा रहा है उससे करना, ठीक है। ये हो गया। अब मैं आता हूँ होम पे। आप यहाँ पे होम पे आओ, देखो मैं दिखा देता हूँ कि बहुत सारे बच्चों ने कोर्स कर लिया है यहाँ पे देखो, और उनके देखिए आसाम से हैं, यहाँ पे कानपुर से हैं, हरदोई से हैं। तो इस तरह से बच्चों ने कोर्स किया और इनके घर पे Certificate क्या किया, कर्नाटक, बिहार, ठीक, इनके घर पे Certificate क्या किया जाता है, भेजा जाता है। देखो मध्य प्रदेश, आसाम, हार्ड कॉपी, ठीक। तो ये हाथ में लेके देखो फोटो अपना भेजें तो मैं लगाया। मेरे कई ट्रेनिंग सेंटर भी चलते हैं लगभग सभी स्टेट में, आप यहाँ पे देख भी सकते हो। तो आप यहाँ से बिल्कुल आप कोर्स को कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, Certificate हर जगह वैलिड होगा। मुझे उम्मीद है कि सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। पेमेंट करने के बाद आप लॉगिन करके चेक करते रहिएगा यहाँ पे, और आपका नंबर भी मैं सेव कर लेता हूँ। उसके बाद आपका फॉर्म क्या होता है, अप्रूव हो जाता है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान। फिर मिलते हैं नए Video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।